Kalki 2898 AD के Trailer Breakdown का सेकंड पार्ट एंड Theories के बारे में बात शुरू करते हैं। अगर आपने Part 1 नहीं देखा है तो प्लीज़ वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। तो फिर Prabhas दीपिका को उस ट्रक के अंदर मिलता है। Ashwatthama ने सारे सोल्जर्स को मारने के बाद Ashwatthama और भैरवा के बीच में फाइट होती है और कमांडर मानस होलोग्राम से बोलता है कि मुझे वो लड़की चाहिए और भैरवा बोलता है कि मैं ही हूँ जो उस लड़की को वापस ले आ सकता हूँ। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है वापस ले आ सकता हूँ, यानी कि इस पहली फाइट में Ashwatthama ने भैरवा को हरा दिया और वो दोनों बचकर निकल गए। और हम भैरवा को रेबल के नीचे देख सकते हैं और तभी ही एक्स्ट्रा रेडर्स आए होंगे वहां का सीन चेक करने के लिए। तब तक Ashwatthama और Sumati वहां से भाग गए और उनको भैरवा मिल गया। और तब कमांडर ने होलोग्राम से बात की और भैरवा ने तब ठान ली कि वो Sumati को कैसे भी करके ढूंढेगा और वापस कॉम्प्लेक्स ले आएगा, या फिर ये एक चाल हो सकती है जहां पर भैरवा Sumati की मदद कर रहा हो कमांडर को गुमराह करने के लिए। लेकिन इनके पहले इंटरेक्शन में ये होने के चांसेस बहुत कम है और मुझे लगता है कि कमांडर ने भैरवा को एक मस्त ऑफर दिया होगा Sumati को पकड़ने के लिए। फिर हम भैरवा को बुज्जी के बैक टायर को बीच में से कट करते हुए देखते हैं और हम उसके अंदर के मैकेनिज्म देख सकते हैं। और फिर भैरवा एक बड़ी सी चेन को फेंकता है Ashwatthama के हाथ की ओर उसको पकड़ने के लिए और Ashwatthama की हाइट असल में लगता है 10 से 12 फीट है। और फिर रेडर्स ने शंबाला यानी जहां पर रेबल्स Sumati और Ashwatthama छुपे हुए हैं वहां पर अटैक कर देते हैं और रेबल आर्मी एंड रेडर्स के बीच में वॉर होने वाली है और रेबल आर्मी Sumati को बचाने की पूरी कोशिश करेगी। और हमको पता है कि kalki का जन्म शंबाला में ही होने वाला है और भैरवा ऐसे लग रहा है कि एक बड़े मशीन को कंट्रोल कर रहा है या फिर बुज्जी को। शायद से क्लाइमैक्स वॉर के लिए भैरवा ने कुछ तो नई मशीन बनाई होगी। फिर Ashwatthama ने एक पैर से बुज्जी की कार को रोक लेते हैं। एक रेबल आर्मी मेंबर उस ट्रक में से बाहर निकलकर रेडर्स के खिलाफ लड़ने जा रही है। फिर शंबाला या फिर कोई और जगह हो सकती है जहां पर एक रिचुअल चल रहा है, दूसरी ओर वॉर की तैयारी हो रही है। और फिर भैरवा एंड Ashwatthama के अपने अपने इंडिविजुअल फाइट्स दिखाए गए हैं। फिर हम शोभन्ना के कैरेक्टर को देखते हैं। फिर Ashwatthama वर्सेस भैरवा का एक फाइट सीन देखते हैं और उसके बाद रेबल आर्मी या शंबाला आर्मी के पास नैनोटेक आर्मर एंड शील्ड मौजूद है। और उसके बाद कमांडर मानस के पास कोई रेड कलर का बॉल या स्टोन है जिसको वो कंट्रोल या फिर पकड़ रहे हैं। ये बॉल में ज़रूर कोई पावर्स होने वाले हैं या फिर ये एक टाइप का वेपन भी हो सकता है, इसके बारे में आगे बात करेंगे। फिर हम वीरन एंड आनाबेन के कैरेक्टर को देखते हैं और शंबाला आर्मी रेडी हो गई है वॉर के लिए। और पीछे हम पूरा माउंटेन रीजन देख सकते हैं उनके सिटी का। और kamalhaasan की रेडर्स आर्मी वहां पर पहुंच गई है और उस माउंटेन पर अटैक कर रही है, लेकिन उस माउंटेन को एक फोर्स शील्ड से प्रोटेक्ट किया गया है जिससे कि कोई भी अटैक अंदर ना आ सके। फिर दीपिका को हम रेबल आर्मी के साथ देखते हैं और लगता है ये सीन जब वो भैरवा से बचकर आई होगी ये तब का हो सकता है। फिर Sumati बोलती है कि जिस बच्चे ने अभी तक अपनी पहली सांस भी नहीं ली वो इतने आखिरी सांसों का कारण कैसे बन सकता है। यानी यहाँ पर कंफर्म होता है कि दीपिका को बचाने के लिए शंबाला के लोग अपनी जान भी देने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो सच में ये बच्चा एक भगवान के रूप में होने वाला है, यानी कि Kalki होने वाला है। फिर हम kamalhaasan के कैरेक्टर को देखते हैं और लगता है वो काफ़ी बूढ़े हो गए हैं और उनके हेड पर एक घाव है जिससे कि रेड कलर की लाइट या ब्लड या कुछ और ग्लो हो रहा है। ऐसा लगता है कि उनकी बॉडी के अंदर खून है ही नहीं और ये कोई डिफरेंट टाइप की बॉडी हो सकती है, या फिर ये इंजरी जिस चीज़ से हुई है उसका असर है ये। और वो बोलते हैं डरो मत, एक नए युग आने वाला है, यानी कि उस कैरेक्टर का युग आने वाला है। और जिस बंदे को बोल रहे हैं ये वही चश्मे वाला कैरेक्टर है। और फिर हम Prabhas को बुज्जी से हवा में जंप मारते हुए उड़ते हुए देख सकते हैं अपने शूज़ की मदद से। और यहाँ पर कई सारे थ्योरी सामने आते हैं। तो मुझे लगता है कि kamalhaasan के लोग एक सीक्रेट लैब एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कई सारे वुमेन्स के ऊपर और उनको प्रेग्नेंट करने की कोशिश करी जा रही है जिससे कि वो एक ऐसे बच्चे को बना सके या फिर पैदा कर सके जो कि kamalhaasan के पावर्स, सोल और उसके बॉडी ट्रांसफ़र को झेल सके। और कई सारे औरतें इतने इंटेंस एक्सपेरिमेंट को कंट्रोल नहीं कर पाती है और उनके बच्चे या फिर उनकी ही मौत हो जाती है। नहीं तो उनके बच्चे जो अभी तक पूरी तरीके से ह्यूमन फॉर्म में नहीं बने होते हैं तभी वो उसको उनके पेट से निकाल लेते होंगे बॉडी ट्रांसफ़र करने के लिए, यानी कि एक फर्टिलिटी ट्रांसफ़र, क्योंकि kamalhaasan को अभी एक नए बॉडी की ज़रूरत है जिंदा रहने के लिए। और तब उनको पता चलेगा कि दीपिका इतने सालों के अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट्स के बाद प्रेग्नेंट हो गई है, तो उसकी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ गई है कॉम्प्लेक्स के लोगों के लिए। और क्योंकि वो बच्चा अभी Kalki बनने वाला है तो वो kamalhaasan की बॉडी ट्रांसफ़र को आराम से झेल सकता है उसके ऊपर। दूसरी थ्योरी ये है कि Prabhas यानी भैरवा Kalki का अवतार नहीं है, जो बच्चा दीपिका के अंदर है वो Kalki बनने वाला है, क्योंकि Kalki की माँ का नाम भी Sumati ही है। और फिर यहाँ पर कोई टाइम ट्रेवल वाला ट्विस्ट भी हो सकता है जिससे कि Prabhas ही दीपिका का बेटा हो, या फिर Prabhas फिल्म के एंड में उसके बेटे को बचाने के लिए अपनी बॉडी दे देता है उसको अपने अंदर ट्रांसफर करने के लिए। तीसरी थ्योरी यह है कि Prabhas Shambhala में पैदा हुआ और उसकी माँ मृणाल ठाकुर का कैरेक्टर हो और बाप दुलकर सलमान का कैरेक्टर हो, या फिर Kalki खुद दुलकर सलमान हो सकता है और मृणाल ठाकुर के मरने के बाद भैरवा को काशी जाना पड़ा हो। फोर्थ थ्योरी एक ऑब्जर्वेशन है कि Ashwatthama को एक प्रेग्नेंट वुमन के बच्चे को मारने के ऊपर कर्स मिला था और 6000 साल बाद Ashwatthama को एक प्रेग्नेंट वुमन को बचाने का काम मिला है अपने कर्ज से आज़ाद होने के लिए। फिफ्थ थ्योरी ये है कि जो एक रेड कलर का स्टोन है कमांडर के पास, ये असल में kamalhaasan का सोल या माइंड हो सकता है, क्योंकि हम जब पहली बार kamalhaasan को देखते हैं तो उनके सर पर हम एक रेड कलर की इंजरी देख सकते हैं जो कि लगता है इस स्टोन की वजह से आई है।
सिक्स्थ थ्योरी ये है कि कॉम्प्लेक्स के लोग उन औरतों को पकड़ रहे हैं जो कि प्रेग्नेंट है, क्योंकि वो kalki का जन्म होने नहीं देना चाहते हैं। सेवेंथ थ्योरी ये है कि उस डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है कि दीपिका एक इनफर्टिलिटी लैब पार्टिसिपेंट है और उसको SUM80 नाम दिया गया है, यानी कि वो एटीएथ कैंडिडेट है इस एक्सपेरिमेंट की, यानी कि वो कई सालों से बच्चा बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जब दीपिका फाइनली प्रेग्नेंट हुई और उसको कॉम्प्लेक्स की सच्चाई पता चली तो वो वहाँ से भाग गई। ये पूरी मूवी की स्टोरी ये है कि Ashwatthama को, दीपिका को और उसके बच्चे को बचाना है kamalhaasan से। kamalhaasan को उसका बच्चा चाहिए या तो उसको मारने के लिए या फिर उसके अंदर ट्रांसफ़र होने के लिए। और भैरवा एक एंटी हीरो होने वाला है, जहां पर स्टार्टिंग में वो अपने लिए काम करेगा और दीपिका को पकड़ने की कोशिश करेगा, लेकिन एंड में वो उसके साथ हो जाएगा और kamalhaasan के खिलाफ हो जाएगा। और फिल्म के एंड में एक साइड पे kalki का जन्म होगा और दूसरे साइड पे kali यानी kamalhaasan फिर से जिंदा होंगे और Part 2 में लड़ाई होगी और क्लाइमैक्स में रेडर्स वर्सेस रिबेल आर्मी का वॉर होने वाला है। kalki 2898 AD के ऊपर और भी वीडियोस आने वाली है। इस ब्रेकडाउन का फर्स्ट पार्ट देखने के लिए आप ये वाली वीडियो जरूर चेकआउट करें। तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें इस वीडियो को और लोगों के साथ। और आपकी क्या Theories है हमें कमेंट्स में लिख के जरूर बताएगा। So please like this video and thank you for watching. See you again in the next video. Till then bye bye, see you, take care.